Hello Friends, आप सब का स्वाखत मेरे चैनल पर जिसका नाम है Tag Tally Account GST दोस्तों मेरे इस चैनल पर Tally Account GST से संबंदित जो जानकारियां हैं वो आपके साथ share की जाती हैं मेरे इस चैनल पर टेली से संबंदित कुछ वीडियो मैंने upload कर रखी हैं उन वीडियो को आप tag tally account gst यूटूब पर सर्च करके मेरे चैनल पर पहुँच सकते हैं और वहाँ पर मेले चैनल के लोगों पर क्लिक करके वीडियो पर जाकर सारी पिछली वीडियो देख सकते हैं ग्यान अरजन कर सकते हैं टेली में आगे बढ़ सकते हैं तो आज हम देखते हैं कि आज हम टेली में क्या सीखने जा रहे हैं तो आज हम सीखेंगे टेली में कंपनी को डिलीट करना या कंपनी को हटाना दोस्तों टेली में कंपनी को डिलीट करने की आवश्यक तक क्या पड़ती है कि मानली जी हमने कोई practice कर रहे हैं और practice करने के लिए हम कई अलग अलग तरह की company आपर बना कर रखते हैं तो इससे बहुत सारी company हमारे पास हो जाती है अब कुछ company हैं उनमें से हमें हटाना पड़ती है तो उसके लिए कंपनी को डिलीट करने के लिए कैसे उसको डिलीट करते हैं टेली में इसके अलाबा मानलीजी हम किसी लॉयर के यहां काम कर रहा है और उस लॉयर के यहां पर बहुत सारी कंपनीयों का हिसाब किताब रखा जाता है अकाउंटिंग की जाती है और मान लिजिए बहुत सारी कंपनिया हैं जिनका हम अकाउंट रख रहे हैं उनमें कुछ कंपनिया ऐसी होती है जो बंद हो जाती है या कुछ फर्में ऐसी होती है जिनका काम हमारे पास से चला जाता है तो उन company की हमें कोई आवश्यक्ता नहीं रहती है तो क्यों हम अपनी list of company mode को रखें तो ऐसी company को हम delete कर देते हैं तो आई देखते हैं कि किस तरह से टेली में हम company को delete करते हैं दोस्तो इसके लिए क्या करना है आपको आपके सामने इस तरह से screen appear होगी और यहाँ पर gateway और टेली मुख मीनू आपके सामने होगा साइड में कोई सी भी company खुली हो उसके कोई फरक नहीं पड़ता है अब हम company को delete करेंगे तो इसके लिए क्या करना होगा कि side में जो button bar है उस पर company information alt f3 लिखा हुआ है या तो हम इसको mouse से click कर देंगे या फिर alt के साथ f3 प्रेस करेंगे keyword से तो यहाँ पर हम alt के साथ f3 प्रेस करते हैं keyword से तो देखिए हमारे सामने company information मीनू खुल जाएगा अब इस company information मीनू में हमें जिस company को delete करना है उसको select करना होगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे select company option है इसको mouse click करके select करेंगे और enter प्रेस कर देंगे अब हमारे सामने list of companies खुल जाएगी यानि जितनी भी company हमारे पास बनी हुई हैं उनकी सारी list यहाँ पर आ जाएगी अब इसमें से जिस company को हमें delete करना है जिस company का record हमें हटाना है टेली के अंदर से तो इस company को हम यहाँ से select कर लेंगे माल लीजिए मेरे पास यह भरत traders company है और इसको हमें delete करना है तो mouse click करके या up down arrow से हम इसको select कर लेंगे और enter प्रेस करेंगे जब हमने enter प्रेस किया अल्टर को selector के enter प्रेस किया तो यह भारत traders company है वो श्वैमी select होकर आ गई अब हम enter प्रेस कर देंगे जब enter प्रेस किया तो यह देखिए company alteration form हमारे सामने खुल कर आ गया नया भारत traders है अब यहाँ पर इस company को हमें हटाना है टेली से delete करना है तो यहाँ पर हमें क्या करना है कि इसको delete करने के लिए keyboard से alt के साथ d, d for dog alt के साथ d प्रेस करेंगे जब हमने alt के साथ d प्रेस किया तो हमारे पास यह menu आ गया इसमें है delete, yes, no अब हमें यहाँ पर delete करना है तो हम इसको yes कर देंगे yes करने के बाद तेली हमसे पूछेगा, are you sure क्या आप बांकई में delete करना चाते इस company को, तो हम फिर से yes कर देंगे और जैसे ही इसको yes किया तो हमारी ओ company delete हो गई अब हम list of companies में जाकर जब उसको देखेंगे, तो हमारे पास भारत भारत traders, जो company हमने delete किये, वो यहाँ पर नहीं दिख लई देखेंगे, यह है, यह है, यह है alpha weight, एक बाद B, यहाँ से भारत traders company हट चुकी है, तो क्या हुआ है, कि company से संबंदित, यानि भारत traders जो company थी, उस से संबंदित सभी file हैं, आपकी hard disk से हट चुकी है, वो company delete हो चुकी है, escape की करके हम बाहर आ जाएंगे, तो इस तरह से दोस्तो हम delete कर सकते हैं, company को daily के अंतरगत, तो आज हमने सीखा कि किस तरह से हम daily ERP9 में company को delete करते हैं, आप company को हटाते हैं, और उस से संबंदित सभी record और सभी file को हटाते हैं, तो दोस्तो अगर आप phrase student हैं, अगर आप शुरुआती इस तरह पर सीख रहे हैं, तो मेरे इस channel पर step by step daily के अंतरगत काम करना सिखाया जा रहा है, इसके लिए आप क्या करें, tag daily account GST को सर्च करने, youtube पर मेरे channel पर पहुँच कर, logo पर click करके, वीडियो में जाकर आप सारी वीडियो करन से देख सकते हैं, सबसे पहली वीडियो में जो upload किया है, वो एक company बनाना, तो company बनाने से लेके, आप step by step मेरे वीडियो को देखते आएं, और बहुत अच्छी तरह से आप, बहुत सरलता के साथ मैंने उसमें बताया है, तो आप बहुत अच्छी तरह से सीख सकते हैं, टेली में काम कर सकते हैं, टेली में आगे बढ़ सकते हैं, अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो like करें, चैनल को subscribe कर लें, चैनल को